नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक न्यूज़ निकल के आ रही है और ये न्यूज़ रिलेटेड है employability of the youth in India. मतलब हमारे देश का जो यूथ है, ये जो यंग पीपल हैं, इनको और टैलेंटेड बनाना, इनको और स्किल प्रोवाइड करना, जिसके बेसिस पे ये अपना डेवलपमेंट भी करें और इनका डेवलपमेंट होगा तो ये देश का भी डेवलपमेंट करेंगे। तो इस रिस्पेक्ट में एक कोलैबोरेशन हुआ है। कोलैबोरेशन कौन सा है? तो भाई देखिए, union minister of state for labour and employment Santosh Santosh Gangwar साहब, संतोष गंगवार साहब मिनिस्टर ऑफ लेबर हैं और इन्होंने रिसेंटली एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया है UNICEF के साथ, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड के साथ। स्टेटमेंट क्या दिया है मिनिस्टर साहब ने? By leveraging the strength of the ministry, UNICEF and associated network members, we hope to enable abundant choices for our young generation to contribute and shape our country's future. मतलब गंगवार साहब यहाँ पे बोल रहे हैं कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जो स्ट्रेंथ है, UNICEF की जो स्ट्रेंथ है और इससे रिलेटेड जो एक्टर्स हैं उनकी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करके हम अपने देश के यूथ को एम्पावर करेंगे ताकि वो देश के डेवलपमेंट पे रोल प्ले करें और अपना डेवलपमेंट तो वो करेंगे करेंगे। तो इस रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि UNICEF का एक मल्टी स्टेक होल्डर अलायंस है, उसका जो इंडियन वर्जन है YuWaah, UNICEF का जो मल्टी स्टेक होल्डर अलायंस है उसको आप बोलते हो generation Unlimited, ये पूरी दुनिया में काम करता है। उसका जो इंडियन वर्जन है उसको बोला जाता है YuWaah। तो यहाँ पे लेबर मिनिस्ट्री UNICEF के इसी YuWaah के साथ एक एमओयू करके हमारे देश के जो यंग गन्स हैं उनके टैलेंट को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, उनको और एम्प्लॉयबल बनाने की कोशिश कर रहा है। तो ये है ये कोलैबोरेशन। इस कोलैबोरेशन के अलग-अलग इलाके क्या हैं, नेशनल कैरियर सर्विस यहाँ पे कैसे रोल प्ले करेगी, नेशनल कैरियर सर्विस है क्या, YuWaah क्या है, YuWaah की स्ट्रेटजी क्या है, हमारे देश में लोगों की एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए और कौन-कौन से initiatives लिए गए हैं, हमारे देश का डेमोग्राफिक डिविडेंड कितना है, कितने एम्प्लॉयबल यूथ हैं, इन सब रिस्पेक्ट में कुछ और इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स को भी यहाँ पे देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, चैनल को शेयर सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ आपको Telegram group में मिल जाएगी, तो Telegram group ज्वाइन करना मत भूलिएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने मैसेजेस भेज सकते हैं, यूजफुल लगे तो मैं उनके पे वीडियो बना के सबके साथ डिस्कस करूंगा आपकी प्रॉब्लम्स को। ठीक है, तो चलते हैं भाई मेन चीज पे। क्या बोला जा रहा है कि भाई इंडिया कमिटेड है अपने यूथ को एम्पावर करने के लिए, अपने जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं, जिन वल्नरेबल सेक्शंस में आपकी माइनॉरिटीज, वुमेन, ठीक है ना, डिप्रेस्ड क्लासेस के लोग, तो इन सबको कहीं ना कहीं हमारे देश की जो सरकार है वो एम्पावर करना चाहती है। उसी एम्पावरमेंट के रिस्पेक्ट में एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन हुआ है। एक तरफ है ministry of labour and employment और एक तरफ है UNICEF. यहाँ पे वल्नरेबल पॉपुलेशन कौन है? तो बेसिकली यहाँ पे वल्नरेबल पॉपुलेशन, चूंकि यहाँ पे एम्प्लॉयबिलिटी की बात हो रही है, तो वो यंग पीपल जिनको नौकरियों की जरूरत है, और खासकर वो यंग पीपल जिनके पास कुछ स्पेशल नीड्स है, मान लीजिए वो डिसेबल्ड हैं, ठीक है, या फिर वो चाइल्ड लेबर के विक्टिम्स हैं, माइग्रेंट यूथ्स हैं, किसी प्रकार का उनको वायलेंस झेलना पड़ा है, चाइल्ड मैरिज या ट्रैफिकिंग में सफर करके आए हैं, तो इस प्रकार की वल्नरेबल पॉपुलेशन को स्पेसिफिकली और हेल्प देने की कोशिश की जाएगी। उनकी एस्पिरेशनल इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज को हवा देने की कोशिश की जाएगी।
और इसके लिए क्या किया जाएगा? तो 21वीं शताब्दी के इन यंग लोगों को ऑफलाइन और ऑनलाइन चैनल्स के थ्रू ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी, सेल्फ लर्निंग के एवेन्यूज प्रोवाइड किए जाएंगे। इन लर्निंग के through life skill, digital skill, financial skill और वोकेशनल स्किल, ये हर प्रकार की स्किल डेवलप करने की कोशिश की जाएगी। और इसके लिए नेशनल कैरियर सर्विस एक मेजर रोल प्ले करेगी। नेशनल कैरियर सर्विस क्या है? तो भाई ये पांच साल का मिशन मेड प्रोजेक्ट है जो कि प्रधानमंत्री जी ने 20 जुलाई 2015 को चालू किया था। वैसे टेक्निकली इसे खत्म हो जाना चाहिए, बट अभी के लिए चल रहा है। ये जो नेशनल कैरियर सर्विस है इसको इंप्लीमेंट करता है directorate general of employment, ministry of labour and employment. क्या करता है? तो ये नेशनल कैरियर सर्विस गैप को कम करता है between job seekers and employers. Jin candidates को जॉब चाहिए उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, कैरियर गाइडेंस प्रोवाइड करना, और वो एजेंसीज जो कि ट्रेनिंग के लिए या नौकरी के लिए लोगों को ढूंढ रहे हैं उन एजेंसीज को आइडेंटिफाई करना और उनको लोग अवेलेबल करवाना। तो नेशनल कैरियर सर्विस के तीन मेन पिलर्स हैं, well design information and communication technology based portal, फिर country wide model career centres खोले जाएंगे जहां पे एजेंसीज जिनको ट्रेनिंग करानी है, वो एम्प्लॉयर्स जिनको लोग चाहिए और वो एम्प्लॉय जो कि नौकरियां ढूंढ रहे हैं, प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉय, वो सब इन मॉडल कैरियर सेंटर्स में जा सकते हैं। और अलग-अलग स्टेट्स को एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस के थ्रू जोड़ना, ये काम है आपका नेशनल कैरियर सर्विस का। फिर कहीं ना कहीं जो एरिया ऑफ कोलैबोरेशन है ministry of labour and employment और UNICEF के बीच में, यहाँ पे जॉब फोरकास्टिंग भी की जाएगी कि आगे आने वाले समय में Indian Economy में कितनी जॉब्स क्रिएट की जा सकती हैं। फीडबैक मैकेनिज्म होगा, अलग-अलग यूथ्स को पॉलिसी स्टेक होल्डर्स के साथ जोड़ा जाएगा, प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर्स के साथ जोड़ा जाएगा और एवेन्यूज और अपॉर्चुनिटीज को पैदा करने की कोशिश की जाएगी। अब बात करते हैं व्हाट इज YuWaah। 2018 में UNICEF ने शुरू किया था global generation unlimited partnership, GENU बोला जाता है। क्या काम था इसका? To meet the urgent needs of expanding education, skill development and employment opportunities for young people around the world. तो पूरी दुनिया में एजुकेशन अवेलेबल करवाना, स्किल डेवलपमेंट अवेलेबल करवाना और यंग गर्ल्स को एम्प्लॉयमेंट अवेलेबल करवाना, ये काम है जेन्यू का, globalgenerationunlimitedpartnership। और ये कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क के साथ भी मैच खाता है, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क में ऑब्वियस सी बात है 2030 तक अगर आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क के गोल्स को पूरा करना है तो यूथ को तो एम्पावर करना ही पड़ेगा, उनको तो नौकरी दिलानी पड़ेगी। Plus new UN youth policy 2030 में भी कुछ कुछ ऐसा ही लिखा हुआ है। तो कुल मिला के जनरेशन अनलिमिटेड एक यूनिवर्सल एजेंडा लेके आता है जिसमें पूरी दुनिया के यूथ को एम्पावर किया जा सके, पढ़ाया लिखाया जा सके, एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके, स्किल्स किए जा, दिए जा सके, एम्पावर किया जा सकते और नौकरी प्रोवाइड की जा सके। और ये जो जनरेशन अनलिमिटेड जो कि पूरी दुनिया में चल रहा है, इसके इंडियन चैप्टर का नाम है YuWaah, जो कि 2018 में बना। तो ये YuWaah की आइडियोलॉजी ये है कि भाई यंग पीपल की नीड्स को, उनके आइडियाज को और उनके एस्पिरेशंस को ध्यान में रखते हुए उनको सिखाना है, उनका एंगेजमेंट करना है, स्किल डेवलपमेंट करना है, उनके एम्प्लॉयमेंट पे ध्यान देना है और इनको यंग चेंज मेकर्स बनाएंगे इंडिया का।
ठीक है भाई, तो आप युवा कह सकते हो एक स्ट्रेटेजिक लॉन्ग टर्म इनिशिएटिव है, जो सॉल्यूशन प्रोवाइडर है, जो प्राइवेट सेक्टर है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, हमारा एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, सब मिलके इस युवा को सक्सेसफुल बनाएंगे। टारगेट क्या है? तो हमारे देश के यूथ को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना, उनको ऐसी स्किल देना जिसके बेसिस पे वो अपना भी कमा सके और देश का भी भला कर सके। और इसी के चलते युवा ने सेटअप किया है young people action team, YPAT। ये जो YPAT है ये क्लोजली लोगों के साथ काम करेगा ताकि युवा के जो भी इंटरवेंशंस हैं, जो भी युवा की स्कीमें हैं, वो यंग लोगों तक पहुंचाई जा सके। ठीक है भाई, और कहीं ना कहीं युवा के अंदर ये जो YPAT नाम का जो छोटा सा ग्रुप है, इसका ऑब्वियसली बात है टोटल अकाउंटेबिलिटी होगी, इसका अपना खुद का एक गवर्नेंस लेवल होगा, एडवाइजरी बोर्ड होगा, ये ठीक ठाक तरीके से युवा के साथ कोऑर्डिनेट करेगा। तो कुल मिला के युवा के अंदर एक छोटा सा बोर्ड बना दिया गया है जो कि ग्राउंड लेवल पे चीजों को इंप्लीमेंट कर रहा है। ठीक है, अभी इस युवा में एक चीज और याद रखिएगा, एक मिशन 2030 है। मिशन 2030 ये युवा वाला है, इसको हमेशा दिमाग में रखिएगा क्योंकि दुनिया भर में बहुत सी जगहों पे मिशन 2030 चलाया जा रहा है। सऊदी अरेबिया अपना चला रहा है, कोई दूसरा देश अपना चला रहा है। तो मिशन 2030 यहाँ पे युवा वाले मिशन 2030 की बात हो रही है। तो युवा वाले मिशन 2030, 2030 के अंदर क्या है, तो 100 मिलियन यंग पीपल के लिए पाथवेज बनाएंगे जिससे कि उनको एस्पिरेशनल इकोनॉमिक एक्टिविटीज मिले। 200 मिलियन यंग पीपल को रेलेवेंट स्किल प्रोवाइड करेंगे ताकि वो प्रोडक्टिव लाइफ्स जी सके और आगे आने वाले समय में प्रोडक्टिव काम कर सकें। 300 मिलियन यंग पीपल के, के साथ पार्टनरशिप करेंगे ताकि वो चेंज मेकर्स बन सकें और लीडरशिप के लिए स्पेस क्रिएट कर सके। तो मतलब 300 मिलियन यंग पीपल को चेंज मेकर बनाना, लीडरशिप के लिए तैयार करना, 200 मिलियन यंग पीपल को रेलेवेंट स्किल्स देना ताकि वो प्रोडक्टिव लाइफ जी सके और 100 मिलियन यंग पीपल को एस्पिरेशनल इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी देना। तो युवा के काम के बारे में हमने ठीक से बात कर ली। और UNICEF के साथ ये जो ministry of labour and employment में ये जो एमओयू साइन किया है, स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया है, इसके बारे में बात कर ली। अब तक भारत सरकार ने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Initiatives लिए हैं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए? तो पहला है प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम 2008, माइक्रो एंटरप्राइजेस बनाए जाएंगे रूरल और अर्बन इलाकों में। फिर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 2015 में लाई गई थी, 10 लाख रुपए तक का loan non corporate non farm micro enterprises को दिया जाएगा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के पर्पसेस के लिए भी दिया जाएगा। प्रधानमंत्री रोजगार योजना 1993 में लॉन्च की गई थी, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करेगी एजुकेटेड यूथ को जो कि अनएम्प्लॉयमेंट है। अनएम्प्लॉयड को लोन देगा 10 लाख यूथ और वुमेन तक को। नेशनल यूथ पॉलिसी 2014, तो हमारे देश के यूथ को एम्पावर करना। और भी बहुत सी स्कीम से मनरेगा हो गई, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना स्कीम हो गई, ठीक है ना, Deendayal Upadhyay national urban livelihood mission हो गया। तो इस प्रकार के बहुत से मिशंस चला रखे हैं। तो जब भी आपसे ये पूछा जाए कि भाई हमारे देश में यूथ के एम्पावरमेंट के लिए क्या किया गया है, तो आंख बंद करके ये स्कीमें आप चेप सकते हो। तो एक पैराग्राफ में भी सारे स्कीम के नाम लिख दोगे ना तो शायद एक डेढ़ नंबर एक्स्ट्रा दे देगा एग्जामिनर। ठीक है, थोड़ा बहुत इंडियन यूथ के स्टैटिस्टिक्स को देख लेते हैं।
2011 में 15 से 24 साल की एज ग्रुप में 23.3 करोड़ लोग थे इंडिया में। 2021 में ये नंबर 25.1 करोड़ पर पहुंच जाएगा। 15 से लेकर उनसठ साल के एज ग्रुप में काम करने वाले वर्किंग पीपल 2011 में अगर आप देखो तो 60.7 परसेंट थे, 2036 में 64.9 परसेंट हो जाएंगे। मतलब 2011 में देश की जितनी भी टोटल आबादी थी उसमें से 15 से उनसठ साल की एज ग्रुप की आबादी थी 60.7 परसेंट, और ये परसेंटेज 2036 तक हो जाएगा लगभग पैंसठ परसेंट, यानी चौंसठ दशमलव नौ परसेंट। फिर यहाँ पे एक इंडिया स्किल रिपोर्ट आई थी 2021 में वी बॉक्स के द्वारा, जिसने टैग्स टैग्स एक रिक्रूटमेंट प्लेटफॉर्म है, Confederation of Indian Industry, All India Council for Technical Education, AIU, UNDP, इन सब के साथ मिलके कहीं ना कहीं एक all India skill report release हुई। और ये बोला गया कि दिल्ली एनसीआर, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश, ये तीन ऐसी जगह हैं जहां पे देश में सबसे ज्यादा एम्प्लॉयबल टैलेंट है। फिर ये बताया गया कि हमारे देश में जितने भी यूथ हैं उसमें से 45.9 percent youth highly employable resources हैं, मतलब आप उनको एम्प्लॉय कर सकते हो मिनिमल ट्रेनिंग के साथ, तो थोड़ी सी ट्रेनिंग देके उनको प्रोडक्टिव कामों में, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में लगाया जा सकता है। वुमेन की एम्प्लॉयबिलिटी इस स्टडी के हिसाब से इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2021 के हिसाब से मेन से ज्यादा निकल के आई है। वुमेन की एम्प्लॉयबिलिटी है 46.8 परसेंट, मेन की है 45.91 परसेंट। ठीक है, तो ये सब बात है यहाँ पे। ये कुछ स्टैटिस्टिक्स है, इन स्टैटिस्टिक्स को आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो। फिर टेक्नोलॉजी पे भी कहीं ना कहीं फोकस किया जा रहा है। हमारे देश में एम्प्लॉयबिलिटी के एस्पेक्ट को इंप्रूव करने के लिए उसको टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि डिजिटल टेक्नोलॉजी का ज़माना और कहीं ना कहीं इंडिया में डिजिटल इंडिया मिशन बहुत तेज़ी से चल रहा है। आज की डेट में एजुकेशन का फील्ड ले लीजिए, गवर्नेंस का फील्ड ले लीजिए, सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक, सब कुछ डिजिटल होने की कगार पे। तो हमारे यूथ्स को भी कहीं ना कहीं डिजिटल टेक्नोलॉजीज में ट्रेनिंग देनी पड़ेगी अगर आगे आने वाले समय में उनको लेबर मार्केट में एम्प्लॉयबल बनाना है तो। ओके, तो ये पूरा का पूरा एनालिसिस था। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में डेवलपमेंट और एम्प्लॉयमेंट में न्यूज आपको काम आएगी। अब यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन है, the employability of youth has remained a big challenge in India despite a significant focus on skill development. Elaborate with government's major program to achieve so in the past. इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जब आप आंसर लिख रहे हो तो पास्ट में जो गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स हैं वो कौन-कौन से थे, उन्होंने क्या-क्या अचीव किया और साथ-साथ करंट कंटेक्स्ट में सरकार क्या-क्या लाने की कोशिश कर रही है, क्या-क्या नए initiatives लाने की कोशिश कर रही है, उसको भी आप कहीं ना कहीं इस आंसर में कोट कर सकते हो। जनरल स्टडीज पेपर थ्री का है, अगर आप आंसर लिख रहे हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो। ओके, बाकी लोगों को रिव्यू करने के लिए। वैसे तो बहुत सारे लोगों ने मुझसे स्टूडेंट्स ने बोला है कि सर वेबसाइट पे कुछ एक इस प्रकार का इनिशिएटिव शुरू करिए जहां पे आप क्वेश्चंस दो और हम आंसर लिखेंगे, but I am not sure कि कितने लोग आंसर लिखेंगे। तो अगर आपके पास समय लिखे मिले तो इस क्वेश्चन का आंसर लिखने की कोशिश करो। हालांकि इस क्वेश्चन परफेक्ट नहीं है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कोई भी प्रॉपर आपसे ओपिनियन नहीं मांगा गया है। मतलब यही बोला गया है कि आज की तक हमारे देश में बहुत सारे स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स चलाए गए हैं, लेकिन तब भी हमारा यूथ एम्प्लॉयबल नहीं हुआ है। तो बस आपको ये बताना है कि पहले कौन कौन से गवर्नमेंट के मेजर प्रोग्राम्स हैं जिसने स्किल बढ़ाने की कोशिश की है, यूथ को एम्प्लॉयबल बनाने की कोशिश की है, अभी के लिए कौन कौन से प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं सरकार के द्वारा, और आपके ओपिनियन के हिसाब से क्या क्या किया जा सकता है जिससे यूथ की एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ाई जा सके। तो अच्छा लगे तो डेफिनेटली आंसर लिखिए। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। Have a great day. Good.